तो दोस्तों नमस्कार मैं अतुल मिस्तरा आप सबका फिर से चंद्रा इंस्टिटूट के ओनलाइन क्लास में स्वागत करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके UP-PCS एक्जाम से संबंधित है तथा इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जीव विज्ञान का टॉपिक कंसीडर कर रहा हूँ दोस्तों मैंने अपने पहले वीडियो में आपको पोशन तथा पाचन तंत्र शुरू किया था और इस पोशन तथा पाचन तंत्र में मैंने आपको पोशन के विशय में जानकारी दिया था पोशन के बारे में मैंने आपको बताया था कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कोई जीव या अगर थोड़ा सा मैं strictly way में बात करूँ तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधा अपने भोजन का निर्माड करता है और जन्तु पौधों की द्वारा बनाये गए भोजन को ग्रहण करता है उसे बोला जाता है पोश्व इतना आपने समझा था फिर मैंने आपको बताया था कि जन्तु पौधों की द्वारा बनाये गए भोजन को तीन तरीकों से ग्रहण कर सकता है एक प्रत्यक्ष रोप में दूसरा आप्रत्यक्ष रोप में और तीसरा आप्रत्यक्ष और आप्रत्यक्ष दोनों रुपों में ग्रहण करता है सारी जानकारी आपको मैंने दिया था यानि कि पोशन अगर मैं अपने दैनिक जीवन की भासा में पोशन की बात करूँ साइन्स को अगर आपको अच्छे से समझना है तो उस साइन्स को अपने दैनिक जीवन में ले आने का प्रयास करें तो कहते नहीं है कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम भोजन ग्रहण करते हैं उसे बोला जाता है पोशन यानि कि हमने भोजन को ग्रहण किया कहां से ग्रहण किया पौधों से ग्रहण किया अब ज़रा सोचे कि क्या हम लोग डेली कैसे हम लोग पौधों से भोजन को ग्रहण करती होंगे कुछ लोग तो यह सोच रहे होंगे कि यार हम दाल चावल रोटी सबजी दूधंडा मांस मचली आदी चीज़ों को खाती है तो यह पौधों से हमें कहा मिलता है दाल चावल यह सारी चीज़े हमें पौधों से मिल रही है सारी चीज़े हमें भोजन जो होता है वो पौधों से ही प्राप्ट होता है अब यहाँ पर समझने का प्रयास करिए कि मैंने आपको बताया कि पोशन का मतलब होता है वह प्रक्रिया जिसकी द्वारा हम पौधों की द्वारा बराये गए भोजन को ग्रहण करती है उसी बोला जाता है पोशन अब द्यानिक जीवन में अगर मैं भोजन की बात करूँ तो द्यानिक जीवन में भोजन की कई वराइटीज आती हैं इस भोजन की कई वराइटीज हैं द्यानिक जीवन में डेली लाइफ को द्यानिक जीवन में आप अगर भोजन को ग्रहण करती हैं तो कोई कहता है कि मैंने दाल, चावल, रोटी, सबजी, दूध, अंडा, मांस, मचली, बर्गर, पीजा, चावमिन, पास्ता, कुछ भी खाया है ये आप दैनिक जीवन में इतना भोजन गिनाती हैं कि मैंने आज यह यह चीज खाई है सबजियों में भी कोई कई वराइटी, कोई काजू कुरुमा की सबजी, कोई पनीर की सबजी, कोई कुछ भी खाया है ये आप दैनिक जीवन में इतना भोजन खाते हैं जितना आप सोच सकती हैं या जितना आपका experience होगा वो आप दैनिक जीवन में खाते हैं लेकिन science के language में ये भोजन केवल और केवल 6 चीजों के लिए प्रयोग किया जाता है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम कार्वो हाइडिट को ग्रहड करती हैं वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम प्रोटीन को ग्रहड करती हैं वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम फैट को ग्रहड करती हैं वाटर को ग्रहड करती हैं मिनरल्स को ग्रहड करती हैं यानि कि खनीज लवनों को ग्रहड करती हैं और विटामिन को ग्रहड करती हैं उसे ही बोला जाता है क्या पूर्शन अब यहाँ पर धिहान देजे कि दैनिक जीवन में मैंने आपको भोजन की कई वराइटीज बता दिया दाल, चावल, रोटी, सब्जी, वाधी चीज़े लेकिन फिर मैंने आपको कहा कि साइंस की लेग्विज में अगर बात करें तो हमें इन सभी प्रकार के भोजनों से केबल और केबल ये च्छ चीजें ही प्राप्त होती तो साइंस पढ़ा रहा हूँ तो साइंस की लेवल पर डिफिनिशन की बात करें तो वह प्रक्रियर जिसके द्वारा कार्बो हाइडरेट को, प्रोटीन को, फैट को, जल को, खनीज लमण को, विटामिन को ग्रहड किया जाता है उसे ही बोला जाता है पोशन लेकिन जैसी ही हमारे सरीर में ये तीन चीजें आती है यानि इन तीन चीजें को जब हम खाती है तो हमारे बोल्डी के साथ एक प्रॉब्लम हो जाती है प्रॉब्लम ये हो जाती है कि हमारा जो सरीर होता है वो वाटर को वाटर के रूप में यूज कर लेता हमारा सरीर कहता है चलो water आया है कोई दिक्कत ने उस water को हमारा सरीर यूज कर लेगा minerals को भी हमारा सरीर सोचता है कि चलो minerals को भी हम यूज कर लेती है और vitamin के बारे में भी हमारा सरीर सोचता है कि चलो मैं vitamin को भी यूज कर लेता हूँ इस तरीके से हमारा जो सरीर होता है वो वाटर को वाटर के रोप में, मिनरर्स को मिनरर्स के रोप में और वाइटमिन को वाइटमिन के रोप में यूज कर लेता है लेकिन कार्बो हाइडरेट को यूज नहीं कर पाता हमारा सरीर जब कार्बो हाइडिट को यूज नहीं कर पाता प्रोटीन को भी यूज नहीं कर पाता फैट को भी यूज नहीं कर पाता तो फिर क्या जरूरत थी हमें इन तीनों को ग्रहड करने की इन तीनों को खाने की क्या जरूरत सच में इन तीनों को खाना हमारी मजबूरी है मजबूरी क्या है वो समझे हमारे बॉडी को अगर जीवित रहना है अगर हमारे सरीर को जीवित रहना है तो हमारे पास ग्लुकोज होना ही चाहिए लेकिन समस्य यह है कि ये glucose हमें केवल और केवल कार्बो हाइडिट से प्राप्त होगा हमारे बॉडी को glucose की जरूरत है लेकिन ये glucose हमें कार्बो हाइडिट से प्राप्त होगा इसलिए हम कार्बो हाइडिट को ग्रहड करेंगे और इस कारबो हाइड़िट को परिवर्तित कर देंगे किसमे ग्लुकोज में ठीक उसी प्रकार से हमारे बॉड़ी को अमीनो एसिड की जरूरत है अमीनो अमल की जरूरत है लेकिन ये अमीनो एसिड हमें केवल और केवल प्रोटीन से प्राप्थ होगा इसलिए पहले हम लोग प्रोटीन को ग्रहण करते हैं फिर उस प्रोटीन को पचा करके उसे किसमे बदल देते हैं अमीनो एसिड में तथा उसी प्रकार से हमारे बौडी को फैट की जरूरत है लेकिन ये फैटी एसिड हमें फैट से ही प्राप्त होता है इसलिए हमारा सरीर ज प्रहण करता है फिर फैट को बदल देता है किसमें फैटी एसेड में अब यहाँ पर ध्यान देजे कि मैंने आपको बताया यहां से बात क्या निकल करके आ रही है इसका निसकर समझने का प्रयास करिए कि जब हम इन 6 चीजों को खाती हैं तो हमारा जो सरीर होता है वो उपर क कि इन 3 चीजों को यूज नहीं कर पाता कार्बो हाइड़ीट प्रोटीन और फैट को यूज नहीं कर पाता, वॉर्टर, मिनरल्स और विटामिन को इसी के रूप में यूज कर लेता है لेकिन हमारा सरीर इन 3 नों को यूज करने के लिए इनको क्या करता है परिवर्थित कर देता है अब दोस्तों यहां पर ध्यान देजेगा कि एक बात ये निकल करके आ गई है कि हमारा सरीर इंच चीजों को ग्रहड किया है और इंच चीजों में से इन तीन चीजों को इसी के रूप में यूज कर लिया है और इन तीनों को यूज करने के लिए हमारे सरीर ने इसको इन तीन चीजों के फॉर्म में परिवर्तित कर दिया है अब आपके मन में ये प्रस्ण आ रहा होगा कि क्या रीजन है कि हमारा सरीर इन तीनों को इसी के फॉर्म में यूज़ कर लेता है यानि हमारा सरीर जो है वो वाटर को वाटर के रूप में यूज़ कर लेता है कार्बो हाइडरेट के रूप में यूज क्यों नहीं कर पाता प्रोटीन को प्रोटीन के रूप में क्यों नहीं यूज कर पाता और फैट को फैट के रूप में क्यों नहीं यूज कर पाता ये आपके मन में ये प्रस्न आ रहा होगा अगर नहीं आ रहा है तो ये आपको सोच तो उसका उत्र ये है कि हमारा सरीर जो होता है पहली बात तो ये समझे ये कार्पो, हाइडरेट, प्रोटीन और फैट ये तीन प्रकार के जटिल योगिक होती हैं, कॉंप्लेक्स मॉलेक्यूल होती हैं इसलिए हमारा सरीर इन तीनों को यूज नहीं कर पाता जबकि वाटर, मिनरल्स और वाइटमिन ये तीन प्रकार के सरल अड़ होती हैं, सिम्पल मॉलेक्यूल होती हैं इसलिए हमारा सरीर इन तीनों को इसी के फॉर्म में यूज कर लेता है तो हमारा सरीर इस जटी लिया होगे कियानि इन तीनों को यूज करने के लिए पहले इसे कार्बो हाइड़िट को ग्लुकोज में, प्रोटीन को अमीनो एसिड में और फैट को फैटी एसिड में बदलता है और फिर यूज करता है और हमारे सरीर की वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम इन तीनों को इस फॉर्म में परिवर्तित करते हैं उसी ही बोला जाता है पाचन तो पाचन का साब्दिक अर्थ होता है, पाचन का मतलब होता है विखंडन करना, किसका विखंडन करना, इन तीन प्रकार के भोजिपदार्थों का, कार्भो हाइरेट का विखंडन करके ग्लुकोज में, प्रोटीन का विखंडन करके अमीनो एसिड में, और फैट का विखंड में हमारी सहायता करती हैं उन्हें बोला जाता है क्या पाचन तंत्र तो दोस्तों इस तरीके से आपने अभी ये समझा है कि जब ये च्छा प्रकार की चीजें हम ग्रहण कर लेती हैं तो कितने चीजों को पचाने की जरूरत है पचाने की जरूरत केवल इन तीनों को है इन त इनों एक प्रकार के सरल और सिंपल मॉलेक्यूल होती हैं और पचायेगा कौन हमारे सरीर के विसारे अंग जो भोजन को इन तीनों को पचाने में इनवाल्व होती हैं उन्हें पो लगाता है पाचन तंत्र अब बात करेंगे हम लोग पाचन तंत्र के बारे में आती हैं next point पर देखे यहाँ पर सबसे पहले तो पाचन तंत्र के बारे में ठोड़ा बहुत और जानकारी लेती हैं तेखी जुद पाचन तंत्र होता है इस पाचन तंत्र को दो भागों में बाक दिया गया एक होता है जिसे बोला जाता है आहार नाल और दूसरा होता है सहायक पाचक अंग आहार नाल अंगों का ऐसा समुह होता है जो प्रत्यक्ष रूप से भूजन का पाचन करता है और सहायक पाचक अंग अंगों का ऐसा समुह होता है जो भोजन के पाचन में आहार नाल की सहायता करते हैं ध्याद दीजेगा पाचन तंत्र दो भागों में बटा होता है एक होता है जिसे बोलती है आहार नाल दूसरा होता है जिसे बोला जाता है सहायक पाचक अंग आहार नाल ही भोजन का पाचन करेगा आहार नाल ही भोजन को पचाएगा लेकिन कभी कभी हमारा आहार नाल भोजन को पचाने में असमर्थ होने लगता है तो सहायक पाचक अंग आहार नाल को क्या करेंगे सपोर्ट करते हैं जैसे एक अंग है जिसका नाम है लीवर, एक अंग है जिसका नाम है पैंक्रियाज, एक अंग है जिसका नाम है गाल ब्लैडर, एक अंग है जिसका नाम है अपेंडिक्स, यह सारे अंग ऐसे होती हैं जो भोजन के पाचन में आहार नाल को सपोर्ट करती हैं ताकि आहार नाल भोजन का पाचन कर सके और अहार नाल ही भोजन को क्या करता है पचाता है अब यहाँ पर आगे की चीज़ अगर आपको समझना है तो दो चीज़ी मैं आपको एकदम आपके दिमाग में बता देना चाहता हूँ कि दो चीज़ों को अपने दिमाग उकदम minerals को और vitamin को साथ साथ आपको उसी समय ये भी ले आना होगा कि इन चीजों में से हमें केवल और केवल उपर के इन तीनों का पाचन करना है इन तीनों का पाचन नहीं करना है इन तीनों को absorb करना है हमें इन तीनों को भी absorb करना है लेकिन पहले इन तीनों को पचाना है फिर एब्जॉर्ब करना है और भोजन का पाचन करेगा कौन आहार नाल और सहायक पाचक अंग आहार नाल को क्या करेंगे सपोर्ट प्रदान करते हैं अब आते हैं आहार नाल पर दोस्तों ये देखें ये है हमारा आहार नाल ये है दूसरा अंग, ये है तीसरा अंग, ये है चोथा अंग, ये है पाँचवा अंग, और ये है छटवा अंग, इतने अंग होते हैं, यहाँ पर पहला अंग है मुख, दूसरा अंग है ग्रसनी यानि के फैरिंग्स, तीसरा अंग है ग्रास नरी यानि इसोफैगस, चोथा अंग है आबास है पांचवा अंग है छोटी आग और इस छोटी आग के तीन भाग है पहला है ग्रहडी मध्यांत्र और सेशांत्र दूसरा तीसरा है यानि डियोडिनम जेजुनम और एलियम उसी प्रकार से बड़ी आग के भी तीन भाग है ए बी और सी यानि कि सीकंग व्रि 2, 3, 4, 5, 6, 7, अब चुआ कि यह तीनों अंग मिल जाती है तो एक अंग बन जाता है चोटी आग, उसी प्रकार से यह तीनों मिल जाती है तो एक अंग बन जाता है बड़ी आग, तो इतने अंग होती हैं अब देखिए अपने दिमाग में वो चीज याद रखेगा जो भी मैंने कहा था कि जब मैं भोजन की बात करूँगा तो वहाँ पर आपको कार्बो हाइड़िट प्रोटीन, फैट, वाटर, मिनेरल्स और विटामिन के बारे में सूचना है जैसे ही भोजन मुख में आता है, भोजन सबसे पहले कहां पर आता है, मुख में आता है, तो भोजन का पाचन मुख से ही सुरू हो जाता है क्योंकि हमारे मुख में लार पाया जाता है, और लार में टाइलिन एंजाइम पाई जाती है और यही जो टाइलिन एंजाइम होता है, यह 5% कार्बो हाइड़िट का पाचन करके, उसी सुगर में परिवर्तित कर देता है और यही कारण है कि जब हम रोटी को अच्छी तरह से चबाते हैं, तो रोटी हमें मीठी लगती है यहां से 5 सबाल एक्जाब में हर बार अक्सर पूछा जाता रहता है कि भोजन का पाचन कहां से सुरू होता है, मुख से लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, ताइलिन एंजाइम ताइलिन एंजाइम किसका पाचन करता है, कार्बो हाइडर का और किसमे परिवर्तित करता है, सुगर में और क्या कारण है कि जब हम रोटी को अच्छी तरह से चबाते हैं तो रोटी का स्वाध हमें मिठा लगता है क्योंकि जब ताइले नंजायम कार्बो हाइडर को सुगर में कनवर्ट कर देता है तो इसलिए रोटी का स्वाध हमें मिठा लगता है उसकी बाद जब भोजन ग्रस्नी में आता है और ग्रास नली में आता है तो यहाँ पर भोजन क भोजन का पाचन नहीं होता याद रखेगा ग्रस्नी और ग्रास नली में भोजन का पाचन नहीं होता क्यों नहीं होता वो इसलिए क्योंकि भोजन का पाचन वहीं पर संभव है भोजन का पाचन वहीं पर हो सकता है जहां पर भोजन को पचाने वाले एंजाइन पाए इसलिए ग्रसनी और ग्रासनली में भोजन का पाचन नहीं होता है। जब भोजन आमासे में आता है तो आमासे में केवल और केवल प्रोटीन का पाचन होता है। कितना प्रतिशत प्रोटीन का पाचन होता है तो आमासे में 70% प्रोटीन का पाचन होता है। क्योंकि आमासे में प्रोटीन को पचाने के लिए दो एंजाइम एक का नाम है पेपसिन और दूसरे का नाम है रेनिन ये पेपसिन और रेनिन एंजाइम पाए जाते हैं और ये दो उनों एंजाइम जो होती हैं वो प्रोटीन का पाचन करते हैं अब यहां पर धियान दीजे यह जो पैपसिन एंजाइम होता है यह सामान प्रकार के प्रोटीन का पाचन करता है जबकि रेनिल एंजाइम जो होता है यह विशीस प्रकार के प्रोटीन का पाचन करता है जिसे के केसिन प्रोटीन कहते हैं और यह जो केसिन प्रोटीन होता है यह दूध में पाया जाता है इसलिए इसे मिल्क प्रोटीन के नाम से भी जाना जाता है मिल्क प्रोटीन के नाम से जाना जाता है अब यहां पर पॉइंट्स को समझने का सवाल पुछा जाता है कि प्रोटीन का सर पचाने के लिए दो एंजाइम पेपसिन और रेनिन पाया जाता है पेपसिन एंजाइम किसको पचाता है सामाने प्रखार के प्रोटीन को रेनिन एंजाइम किसको पचाता है केसिन प्रोटीन को और केसिन प्रोटीन किसमें पाया जाता है दूध में पाया जाता है या किस प् तो आते हैं फिर से अपने पिछले वाले पेंच पर यह देखे यहां पर इस तरीके से आमासे के बारे में आपने समझ लिया अब देखे यह चोटी आंथ चोटी आंथ में जब भोजन आता है अभी तक यह सोची क्या-क्या पचा है मुख में 5% कार्बोहाइड पचा है 95% कार प्रूब भी नहीं हुआ है उसके बाद जब भोजन ग्रहडी में आता है तो इस ग्रहडी में अब इसको फिर से मैं नेक्स पेज वे आपको समझाओंगा यहां पर देखान दीजे इस ग्रहडी में भोजन का सरवाधिक पाचन होता है मैक्सिमम डाईजेशन टेक्स प्लेस इन दीोडिरम यानि कि ग्रहडी में भोजन का सरवाधिक पाचन होता है तो अगर आप से सवाल पूछा जाए कि भोजन का सरवाधिक पाचन कहा होता है तो आप बताएंगे ग्रहडी में अब सवाल ये भी तो पूछा जा सकता है कि क्यों ग्रहडी में ही सरवाधिक पाचन होता है क्योंकि ग्रहडी के बगल में एक अंग पाया जाता है जिसे बोला जाता है अगनासे और ये अगनासे भोजन को पचाने वाले सभी एंजाइम का निर्माड करके ग्रहडी में भेज देता है और यही कारण है कि ग्रहडी में भोजन का सरवाथिक पाचंग होता है अब आपसे सवाल ये भी पूछा जाता है कि अगना से कौन कौन से एंजाइम का निर्माड करता है तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कि अगना से एक एंजाइम बनाता है जिसका नाम है एमाइलीज एंजाइम एक एंजाइम बनाता है जिसका नाम है ट्रिपसिन एंजाइम और एक एंजाइम बनाता है जिसका नाम है लाइपीज एंजाइम ये जो एमाइलीज एंजाइम होता है ये कार्बो हाइडर्ट यानि कि स्टार्च का पाचन कर देता है और ये ट्रिप्सिंज होता है ये बची हुए प्रोटीन बची हुए प्रोटीन का मतलब 30% प्रोटीन और आईपीज होता है, वो फैट का पाचन कर देता है, यहाँ पर एक मोटी मोटी जानकारी ऐसे रखिए अभी इसको आपको डिटील में समझना है, अभी केवल इतना समझेगे कि ग्रहडी में भोजन का सरवाधिक पाचन, क्यों सरवाधिक पाचन? क्योंकि ग्रहडी के बगल मे अगनासे है, और अगनासे ने क्या किया? कि यह तीन प्रकार के एंजाइम का निर्मार करके ग्रहडी में भेज दिया, और यही कारण है कि ग्रहडी में भोजन का सरवाधिक पाचन हुआ है, अभी बचा है, यह मध्यांत्र और सेसांत्र, तो यहाँ पर भोजन का बहुत कम पाचन होता है, आंसिक पाचन होता है, और सेसांत्र तक आते आते मनुस के सरीर में पाचन की क्रिया पूरी हो जाती है, तो सवाल कुशा जाता है कि मनुस में पाचन कहां पर पूरा होता है, सेसांत्र में पूरा होता है, उसके बाद जो साकाहारी जन्तु होती है जैसे गाय, भैस, बकरिया इन सब में भोजन का पाचन सीकम में पूरा होता है क्योंकि सीकम में सेलुलोज का पाचन होता है और सीकम के बगल में अपेंडिक्स पाया जाता है और ये जो अपेंडिक्स होता है ये सेलुलोज के पाचन में सहायता करता है मनुस्य के सरीर में सेलोलोज का पाचन नहीं होता याद रखेगा ये केवल और केवल साकाहरी जन्तों की बात हो रही है मनुस्यों में सेलोलोज का पाचन नहीं होता इसलिए मनुस्यों में अपेंडिक्स का कोई कार्य नहीं है इसलिए मनस्यों में appendix को अवसेसी अंग की रूप में गिना जाता है सवाल पुछा जाता है कि मनस्यों में कौन सा अंग अवसेसी अंग होता है appendix ये किसकी पाचन में सहायता करता था cellulose की पाचन में सहायता करता था अब हमारे सरीर में cellulose का पाचन नहीं होता इसलिए हमारे सरीर में appendix का कोई कारे नहीं है इसलिए मनुस्यों में appendix को अवसीसी अंग vestigial organ के रोप में गिना जाता है तो अगर आपसे सवाल पुछा जाए कि मनुस्यों में पाचन कहां पर पूरा होता है सेसांत्र में, साकाहरी जन्तों में पाचन कहां पर पूरा होता है सीकम में, अब उसके बाद भी जो भोजन नहीं पच पाता जो नहीं absorb हो पाता उसे बड़ी आथ के सहारे सरीर से बाहर निकाल दिया जाता है तो ये होता है पूरा पूरा पाचन तंत्र दो मिनट में एक बार और रिपीट करिए इसी को भी मैं फीगर के माध्यम से नेक्स वीडियो में आपको बताने वाला हूँ लेकिन ये सारी चीज़ें आप एक दम याद रखेगा कि भोजन का पाचन मुक्ष से सुरू हुआ ग्रस्नी और ग्रास नली में भोजन का पाचन नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ क्योंकि यहां पर इंजायम नहीं पाया गया प्रोटीन का सरवाधिक पाचन कहां पर हुआ आमासे में भोजन का सरवाधिक पाचन हमारे सरीर में कहां पर हुआ ग्रहडी में और सेसांत में पाचन के क्रिया मनुस के सरीर में पूरी हो जाती है साका हरी जनतों में पाचन के क्रिया सीकम में सीकम के बगल में अपेंडिक्स है अपेंडिक्स इसको पचाने में सहता करता है सललोज को मनुस्वें सललोज का पाचन नहीं होता इसलिए मनुस्यों में अपेंडिक्स का कोई कारे नहीं है और मनस्यों में appendix क्रियात्मक रोप से निश्क्री हो चुका है इसलिए मनस्यों में appendix को अवसी सी अंग के रोप में गिना जाता है दोस्तों कैसा लगा ये जरूर बताईएगा ताकि आपकी feedback के according next video में performance किया जाए अगर आपको कोई भी topic समझ में नहीं आता तो comment में बताईए उसको फिर से मैं समझाने का प्रयास करूँगा Thank you so much, thanks a lot